नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक्निकाल अभिशेक रजक में दोस्तों आज के इस वेडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि हाई स्कूल और इंटर्मेडियेट के छात्रों को यूपी बोर्ड द्वारा प्रमोड किया गया था तो काफी छात्रों के नमबर कम थे तो इसी लिए यूपी बोर्ड उन छात्रों को एक और मौका देगा जिनके नमबर कम थे या जो द्वारा पेपर देना चाहेंगे तो चलिए जान लेते हैं पूरी बातों को तो सबसे पहले आप यहां देख सकते हैं हमारे मुबाइल स्कीन पर आज के पेपर में छपा हुआ एक आडिकल है जिसमें बताया गया है परिच्छाएं कब से इस्टार्ट होंगी तो शपन लाग से अथिक विझार्थियों को बिना परिच्छा सुल्क दिये एक या एक से अधिक विश्यों में सामिल होने का मौका दिया जा रहा है तो यहां पे देख सकते हैं साफ साफ सब्सुर्ण में बताया जा रहा है अगर आपके भी नंबर कम है किसी भी तो आप बिना सुल्क दियें दुबारा से पेपर दे सकते हैं यूपी बोर द्वारा ये मौका दिया जा रहा है तो चलिए जाल लेते हैं पूरी बातों को अंक सुधार की लिखित परिच्छा 18 सितंबर से 6 अक्टूबर तक कराई जाएंगी तो आपका जो ये लिखित जो आपको नंबर मिलेगा फिर से वही मानने होगा उनका 31 जुलाई को घोसित रिजल्ट आमान होगा जो आपका इससे पहले 31 जुलाई का रिजल्ट घोसित हुआ है वो आमान हो जाएगा और आपका नया रिजल्ट मिलेगा एक्जाम देने के बाद इसके बाद देख सकते इसमें लिखा गया है इससे ऐसे समझे कि जो भी द्यार थी अभी उत्रिड हैं अंक सुधार परिच्छा में सामिल होने पर जरा सी चूक होने पर वा फेल भी हो सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर मान लिजे अभी आप पास हैं और कहीं आप फिर से एक्जाम देते ह तो कहीं आप फेल हो जाएंगे तो यह जान लिजे आप फेल ही माने जाएंगे उसके बाद देख सकते हैं लिखा गया है कुरोना की दूसरी लहर में यूपी बोर्ड की हाई स्कूल वा इंटरमेडियेट 2021 की परिच्छा निरस्थ कर दी गई थी दोनों कच्छाओं में पं इंटरमेडियेट कर जो रेजल्ट 21 कारिक को घोशित हुआ था तो यही देख सकते हैं यही बाते बताए जा रहे हैं तो हम आपको बता दे कि इसको लिए आपको आवेदन कहा करना होगा तो इसका जो आवेदन है वो आप यूपी बोर्ड के ऑफिसियल वेबसाइट से कर पाएंगे तो आप यहां देख सकते हैं लिखा गया है 27 तक कर सकते हैं आवेदन परिच्छा के लिए बिद्यार्थी 27 अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं उन्हें बोर्ड की वेबसाइट पर जाना होगा और वहां उपलब्द फॉर्म को डाउनलोड करना होगा फिर उसे भर के बिद्याले में प्रधाना 4 को 27 अगस्त तक जमा करना होगा उसके बाद आप तब एक्जाम जे पाएंगे तो यहां पे देख सकते हैं आपको जाना होगा यूपी बोर्ड की ओफिसियल वेबसाइट पर वहां से फॉर्म को डाउनलोड करना होगा फॉर्म को फिल करना हो उसके बाद आप परिच्छा में सम्मिलित हो पाएंगे तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगयोगी अगर अच्छी लगयोगी वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ सेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो मिलते हैं फ आपके लिए बाइब